दोस्तों, अभी गर्मी का मौसम चल रहा है और इस गर्मी के मौसम में अगर आपने बेल का शरबत नहीं पिया तो क्या पिया? जी हाँ, गर्मी के मौसम में बेल का शरबत जो होता है ये हमारे लिए अमृत होता है। हर किसी को इसका सेवन करना चाहिए। बेल एक ऐसा पेड़ है जिसके हर हिस्से का इस्तेमाल हमारे हेल्थ के लिए किया जा सकता है। आयुर्वेद में इसके कई फायदों का उल्लेख मिलता है। दोस्तों, इस फल के बहुत से फायदे मिलते हैं। मैं यहाँ पर आपको कुछ मोटा मोटी फायदे के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो से अंत तक बने रहिएगा। चलिए जानते हैं बेल का रस पीने के फायदे। इसका सबसे पहला फायदा होता है दोस्तों, ये पेट को ठंडक देता है। बेल के रस को शहद के साथ मिलाकर पीने से एसिडिटी से भी आपको छुटकारा मिलती है। अगर आपको मुंह में छाले हो गए हैं तो भी इसका सेवन कर सकते हैं। इससे पेट की गर्मी शांत होगी और छाले भी आपके ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, ये गर्मी के मौसम में पिया जाने वाला बेहतरीन ड्रिंक है। इसे पियोगे तो आप लू से भी बचे रहोगे। अगर आपके बच्चे बाहर जाते हैं धूप में, गर्मी में, तो आप उन्हें बेल की शरबत पिलाकर भेजिएगा, इससे उनको लू नहीं लगेगा। इसके अलावा बेल का रस जो होता है हमारे खून को साफ करने का काम करता है। अगर फोड़े फुंसी चेहरे पर निकल गए हैं, किल मुहासे निकल गए हैं या फिर कहीं भी जख्म होते रहता है तो आप इसका शरबत पीजिए। इससे आपका खून साफ होगा और फोड़े फुंसी और मुहासों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। अगले फायदे की बात करें तो इससे कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में होता है। दोस्तों, बेल का रस कोलेस्ट्रॉल को नेचुरली कंट्रोल करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को बाहर करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को खून में बढ़ाने का काम करता है। इसके अलावा आयुर्वेद में बेल के रस को दस्त और डायरिया में बहुत फायदेमंद माना गया है। अगर किसी को दस्त हो रहा हो, डायरिया हो रहा हो ना, तो उन्हें बेल के रस में थोड़ी सी मात्रा में शहद मिलाकर पिला दीजिए, तुरंत फायदा मिलेगा। इसके अलावा अगर आप नई माँ हैं, अभी अभी माँ बनी हैं, तो आपके लिए बेल का रस पीना बहुत फायदेमंद होगा। ये माँ के हेल्थ को बेहतर करने में हेल्पफुल होती है और साथ साथ ब्रेस्ट मिल्क को भी बढ़ाने में ये मदद करता है। इसके अलावा नियमित रूप से बेल का रस पीते रहने से गैस, कब्ज और अपच की समस्याओं में आराम मिलता है। बेल का रस पीने से दोस्तों आपका पूरा शरीर डिटॉक्स हो जाएगा, खून साफ होगा, किडनी लीवर हेल्दी रहेंगे और साथ साथ में आपका शुगर भी कंट्रोल में होगा। शुगर को कंट्रोल करना है तो शुद्ध बेल का रस पीजिए। शुद्ध का मतलब इसमें आपको चीनी वगैरह नहीं मिलाना है। इसके अलावा बेल का रस इस गर्मी के मौसम में पियेंगे तो आप कैंसर से भी बचे रहेंगे। बेल का रस पीने से ब्रेस्ट कैंसर होने की आशंका काफ़ी कम हो जाती है। बेल का रस पीकर आप दोस्तों अपना बढ़ा हुआ वजन भी कम कर सकते हैं। जी हाँ, आप सुबह सुबह खाली पेट एक गिलास बेल का रस पी लीजिए, फिर देखिए धीरे धीरे आपका वजन भी कम होता चला जाएगा और चेहरे पर निखार भी आएगा। तो बेल के रस पीने के मिलते हैं बहुत से फायदे दोस्तों, इसे डाइट में जरूर शामिल कीजिए। अगर इसके नुकसान की बात करें तो इसका किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होता है, हालांकि आप सीमित मात्रा में इसका सेवन करें। आशा करता हूँ ये जानकारी अच्छी लगी होगी। बेल को आपके शहर में, गांव में किस नाम से जानते हैं आप, आप कमेंट करके बता दीजिएगा ताकि और भी लोगों को मदद मिल सके। मिलता हूँ अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।